आप सभी का मैं स्वागत करता हूं इंडिया के number one study channel wifistudy पर पार्ट ऑफ Unacademy. जैसा कि आप सभी को पता है कि डेली अपनी 11 बजे शानदार क्लास आती है और जहां पर आज एक टॉपिक शुरू होने वाला है जिसका नाम है partnership. हाँ, सो partnership का आज पार्ट वन है और काफी मजा आएगा। आज आपको partnership सिखाने वाले हैं पूरी की पूरी, ठीक है। तो सभी विद्यार्थी वीडियो को शेयर वेयर कर दो अपने अपने हिसाब से, अपने अपने दोस्तों तक, अपने प्यारे मित्रों तक, भाइयों और बहनों तक। चलिएगा शुरुआत करते हैं अपना 11 ए एम अपना ये जो क्लास चलता है Target The Maths चलता है फॉर ऑल गवर्नमेंट एग्जाम। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है मेरे साथ एक बेहतर पढ़ने की। साथ के साथ साढ़े बारह बजे स्पेशल फॉर ग्रुप डी के लिए मेरी क्लासेस चल रही हैं। उसके बाद पांच बजे मेरा नया फाउंडेशन बैच आ रहा है पच्चीस तारीख से। न्यू बैच चालू हो रहा है, न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है। आज ही ज्वाइन करिए, ज्वाइन नाउ, ठीक है ना, ज्वाइन नाउ। और काफी मजा आ जाएगा आपको, मुझे पूरा भरोसा है, क्योंकि उस क्वालिटी कंटेंट मैं आपको देने तरह देने वाला हूं। और सभी एग्जाम्स के लिए फाउंडेशन बैच जरूरी है। आप अगर तैयारी शुरू कर रहे हैं तो भी आपके लिए बेनिफिशियल है, आप तैयारी कर रहे हैं तो भी बेनिफिशियल है। साढ़े छह बजे आज टेस्ट होगा, partnership का टेस्ट नंबर एक होने वाला है साढ़े छह, और रात को आठ बजे मॉक टेस्ट होता है जो कि रेगुलर चलता आ रहा है। ntpc के लिए भी काम आएगा, सबके लिए काम आने वाला है। सभी एग्जाम्स के लिए मैं आपको पढ़ा रहा हूं, जैसा कि मैंने पहले भी आपको इत्तला किया है। अभी हमारे पास रेशो में हमारे पास partnership चालू हो चुका है। इसके बाद हम जो पढ़ेंगे वो मिक्सचर पढ़ेंगे और फिर मिक्सचर एंड एलिगेशन साथ में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तब रेशो का काम खत्म होगा, ठीक है, फिर टाइम एंड वर्क शुरू हो जाएगा, ठीक है ना। चलिएगा, तो बढ़िया तरीके से पढ़ाई करिए, चीजों को और भी बेटर बनाइए। Sahil ten as a code लगाकर आपको जुड़ना है Unacademy पर मेरे साथ, मेरे नए कोर्स में, जहां पर आपको कंप्लीट प्रिपरेशन मैं कराने वाला हूं। आप चाहे किसी अन्य कैटेगरी में भी जुड़ते हैं तो आप Unacademy पर साहिल टेन कोड का उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, सो साढ़े छह बजे आपके लिए इलेवन ए एम वाली क्लास चलती है, उसका टेस्ट होता है। जो भी मैं पढ़ाऊंगा ना आज, उसका टेस्ट साढ़े छह बजे लूंगा, लाइव टेस्ट होगा बढ़िया वाला, ठीक है। रात को मॉक टेस्ट होता है। ये जो ntpc के जो इनका आंसर की आंसर की आ चुकी है ना सीबीटी टू वाले स्टूडेंट्स, अरे भैया कहीं कुछ नहीं करना आपको सिवाय प्रैक्टिस के। तो आप सिर्फ और सिर्फ इस मॉक टेस्ट को लगाते रहे, आपको अपने आप रास्ता मिल जाएगा, ये मैं गारंटी से बोलता हूं। अब बाकी आप नहीं समझ में आ रहा है तो आप चाहे कुछ भी करते रहो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो सीबीटी टू के लिए यही आपको आठ बजे वाला मॉक टेस्ट लगाना है अभी के लिए, समझ रहे हो मेरी बात? हाँ चलिए, तो ये ध्यान रखो। और साढ़े छह बजे टेस्ट होगा ही अपना partnership का, साढ़े बारह बजे ग्रुप डी। पछतावे से अच्छा है कोशिश करके फेल हो जाना। कुछ लोग क्या करते हैं, पढ़ाई करते नहीं है, एग्जाम आ जाता है, डेट हो जाती है, नंबर नहीं आते हैं, उसके बाद करते हैं यार अफसोस की बात है कि मैं पढ़ाई कर लेता, अफसोस की बात है यार मैंने वो कर लिया, अफसोस की बात, पछतावा करते हैं। जबकि अच्छा उससे ये होता कि हमने एफर्ट अगर डाले होते तो आने वाली चीज हमें पता लग जाती कि यार मेरी ये कमी है, मैं अगर पचास तक पहुंचा हूं तो आने वाले एग्जाम में मैं साठ करूंगा स्कोर, मैं जो मेरी रह गया है कमी उसको मैं सुधारूंगा। तो भैया यही बात है कि पछतावे से अच्छा है कि कोशिश करो और फेल भी हो जाओ तो कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि कोशिश हमेशा क्या करती है, आपको आगे बढ़ाती है, है ना। चलिएगा आइए, जीवन में अगर सफल होना है तो पांच वाक्यों को कचरे के डिब्बे में डाल दो कि लोग क्या कहेंगे, मुझसे नहीं होगा, मेरा मूड नहीं है, मेरी किस्मत खराब है और मेरे पास टाइम नहीं है। ये सब बेकार की बातें हैं। चलिएगा अब शुरुआत करते हैं अपन partnership की। तो वीडियो को शेयर वेयर कर दीजिएगा और शुरुआत करते हैं partnership. Partnership का नाम ही साझेदारी है और इसे आप इस चीज से समझ सकते हो कि मान लीजिए कोई व्यक्ति विशेष है, साझेदारी करता है। साझेदारी हमेशा दो तरह से होती है। आप इन्वेस्टमेंट करें, पूंजी का आप निवेश करें और फिर आप प्रॉफिट को बांट लें, राइट। मान लो कि कोई भी बिजनेस आपने एस्टेब्लिश किया है, अगर कोई भी ये आपका बिजनेस है तो आप इस बिजनेस में क्या करोगे, आप इस बिजनेस में पैसा लगाओगे और आप इससे चाहोगे कि प्रॉफिट अर्न हो जाए। आप इस बिजनेस में क्या करोगे, इन्वेस्ट करोगे। इन्वेस्ट यानी कि कैपिटल, निवेश, ठीक है, निवेश आप करने वाले हो और आप चाहोगे कि आपको प्रॉफिट मिले, आप लाभ के लिए इसमें काम कर रहे हो सर, ठीक है सर। तो यहां आप पैसा लगाओगे बिजनेस में, आपको प्रॉफिट चाहिए, लेकिन आ, ऐसा नहीं है कि यहां से पैसा डाला और प्रॉफिट आ गया। आपको एक, एक पैरामीटर और होता है जिसके ऊपर सारी की सारी चीजें डिपेंड करती हैं, वो होता है टाइम। आपको अगर यहां पर टाइम पैरामीटर नहीं आपने कंसीडर किया तो दिक्कत है, अगर सेम टाइम कंसीडर किया तो भी ठीक है। तो आपके तीन पैरामीटर काम करते हैं। अगर आप कोई भी बिजनेस में आप पार्ट लग रहे हो या फिर कोई भी साझेदारी आप कर रहे हो तो आपको सबसे जरूरी चीज है कि आपको एक से अधिक लोग चाहिए तभी partnership कहलाएगी। एक से ज्यादा, अकेला तो क्या पार्टनर होगा, जो भी कमाएगा वो उसका है। और अगर दो से तीन लोग हैं तो partnership उनके इन्वेस्टमेंट के ऊपर डिपेंड करेगी और उन्होंने कितने टाइम के लिए पैसा डाला है उस पर भी डिपेंड करेगी, और तब जाके वो प्रॉफिट बनेगा। तो यहीं से ही वो कंडीशन निकल कर आती है कि जो भी अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, जैसे कि मैं एग्जांपल के थ्रू अब आपको चीजें समझाने वाला हूं क्योंकि रेशो आपने पढ़ लिया है। मान लीजिए कि ए ने बीस हजार रुपए डाले और बी ने तीस हजार रुपए डाले और वर्ष के अंत में, एंड ऑफ द ईयर, पांच हजार का फायदा हो गया, पांच हजार रुपए का प्रॉफिट हुआ। तो बताइए ए और बी का क्या क्या होगा प्रॉफिट, ए और बी के प्रॉफिट क्या क्या होने वाले हैं। तो आप ये कहेंगे सर कि जब उसने बीस हजार रुपए लगा दिया, उसने तीस हजार रुपए लगा दिया, तो आप बस सीधी सी बात यही रहती है कि सर इनके इन्वेस्टमेंट का जो रेशो है वो दो अनुपात तीन है इन्वेस्टमेंट का रेशो। टाइम की बात की गई है क्या यहां पर? बोले नहीं सर, कोई भी टाइम की बात ही नहीं की गई है, टाइम की कोई चर्चा ही नहीं की गई है। जब मैंने कहा यार समय की जब चर्चा ही नहीं हुई है तो आप बताइए कि आप इस पांच हजार रुपए के प्रॉफिट को किस अनुपात में बांटोगे? तो सर डायरेक्टली मैं जो इनका इन्वेस्टमेंट का रेशो है उसी रेशो में बांटूंगा, यानी कि पांच रेशो बराबर अगर मैं कह दूं तो टोटल प्रॉफिट मेरा पांच हजार है। एक रेशो की वैल्यू मेरा एक हजार रुपए प्रॉफिट हो गया, तो मैं यही कहना चाहूंगा कि ए दो हजार रुपए प्रॉफिट कमाएगा और बी तीन हजार रुपए प्रॉफिट कमाएगा। ए दो हजार रुपए कमाएगा, बी तीन हजार रुपए कमाएगा। और आपको यह ध्यान रखना है कि टाइम पैरामीटर मैंने अभी कंसीडर ही नहीं किया है आपके लिए, मैंने टाइम का कोई दिमाग में रखा ही नहीं है। अगर मैं टाइम को भी इंट्रोड्यूस कराता हूं तो सिचुएशन थोड़ी सी अलग होगी, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। लेकिन पहली चीज ये है कि हमेशा जो लाभ होता है उस व्यक्ति या विशेष के या जो, जो भी दो व्यक्ति हैं उनके निवेश के अनुपात में बांटा जाता है। आइए सर, यहां तक तो चलो समझ में आ रहा है, थोड़ा सा अंडरस्टैंडेबल बना रहा हूं चीजों को आपके लिए। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और चीजों को और आपके लिए रखते हैं। जैसे कि मैंने कहा आपसे कि भाई पैसा है और पैसा अलग-अलग तरीके से लगाया भी जा सकता है। अब जैसे कि मैंने एक एग्जांपल आपको और देता हूं, ए है, ए पिचहत्तर हजार रुपए लगाता है, ठीक है, ए पिचहत्तर हजार रुपए लगाता है और बी पैंसठ हजार रुपए लगाता है। ए पिचहत्तर हजार रुपए लगाता है, बी पैंसठ हजार रुपए लगाता है। आप मुझे बताइए ये अगर इन्वेस्टमेंट का रेशो है तो इनका प्रॉफिट किस अनुपात में बटेगा? अगर टाइम समान है तो, तो प्रॉफिट का रेशो क्या होने वाला है? तो आपसे आपको दिक्कत ही नहीं आने वाली है। आप इसको काटोगे, पांच से काटा तेरह बार, पांच से काटा पंद्रह बार, तो जो ये प्रॉफिट का रेशो है ये पंद्रह रेशो तेरह आ जाएगा। यानी ए तीन हजार रुपए का प्रॉफिट कमाता है, लाभ मिलता है, ए का जो प्रॉफिट है तीन हजार रुपए का प्रॉफिट है, तो बी का कितना होगा बताइए। एक अगला एग्जाम्पल आपके सामने ले रहा हूं कि भाई ये ए है और ये बी है, ये चालीस हजार रुपये लगा रहा है और ये पचहत्तर हजार रुपये लगा रहा है। से टाइम का मैं कोई टाइम आपके दिमाग में डाल ही नहीं रहा हूं अभी, तो टाइम अगर है नहीं तो आपको टेंशन ही नहीं लेना, जो इन्वेस्टमेंट है वही प्रॉफिट का रेशियो है। तो बताइए रेशियो कितना हो जाएगा, पांच से काटा आठ बार, पांच से काटा पंद्रह बार, ठीक है। मैंने ये कहा बी ए से फोर्टी नाइन हंड्रेड रुपीज अधिक प्रॉफिट कमाता है, तो ए का कितना होगा प्रॉफिट और बी का कितना होगा। तो क्वेश्चन की लैंग्वेज ही है बस, और कुछ भी नहीं है। तो आपको मैं कंडीशन के हिसाब से काम करना है, और आपकी कंडीशन ये कहती है आपसे कि सर अगर पंद्रह और तेरह की बात आप कर रहे हो और ए का तीन हजार रुपये है, तो यहां हम ये कह सकते हैं कि पंद्रह रेशो बराबर तीन हजार है, तो एक रेशो बराबर आपका कितना हो गया, दो सौ हो गया, और तेरह रेशो बराबर कितना हो गया, छब्बीस सौ रुपये हो गया। ठीक है सर, अगर मैं वहां बात करता हूं तो इन दोनों का जो अंतर आ रहा है वही तो उनचास सौ के बराबर है, क्योंकि बी है ना ए से उनचास सौ रुपए अधिक प्रॉफिट कमा रहा है, यानी कि यहां से सात रेशो बराबर फोर्टी नाइन हंड्रेड है, तो एक रेशो बराबर अपना कितना निकल कर आया, सात सौ निकल कर आ गया। एक रेशो बराबर सात सौ निकल कर आ चुका है। तो आप बस मुझे बता दीजिए कि ए का कितना होगा, तो सातों आठू छप्पन और पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, तो फिफ्टी सिक्स हंड्रेड और एक सौ पांच यानी कि दस हजार पांच सौ। तो टोटल आपके सामने ये उनके क्या हो जाएंगे, प्रॉफिट हो जाएंगे। चीजें क्लियर हो रही है ना, अच्छे से समझ में आ रहा है कि किस तरह से हम बांट रहे हैं। तो यहां अगर टाइम का कोई टेंशन ना हो तो डायरेक्टली आप क्या कर सकते हो, आप अपने पूंजी के अनुपात में जो भी इन्वेस्टमेंट आपने किया है वही अनुपात आपके प्रॉफिट का होता है। अब ऐसे घुमा फिरा के कर देगा, ठीक है। अब आपको डायरेक्ट अगर पूंजी दे रहा है तब तो अच्छी बात है, लेकिन अगर वो सोचे कि ना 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 बच्चे के लिए इतना आसान बनाना हमारी फितरत नहीं है, हमारी फितरत कुछ और है, तो फितरत बदलते हुए वह इस प्रश्न को इस तरह से भी कॉम्प्लेक्स बना सकता है। जरा आप देखिएगा और मजे से समझिएगा। ए बी सी एक व्यापार में पैंतालीस हजार रुपए का टोटल इन्वेस्ट करते हैं। मतलब तीनों मिलकर वो क्या करते हैं, टोटल इन्वेस्ट करते हैं पैंतालीस हजार रुपए क्या। ठीक है सर। अब कंडीशन दे रखी है कि ए बी से फाइव थाउजेंड रुपीज ज्यादा, ए बी से पांच हजार रुपए ज्यादा लगाता है और सी ए से चार हजार रुपए ज्यादा लगाता है, सी ए से चार हजार रुपए ज्यादा लगाता है। तो आप मुझे सबसे पहले बताइए कि इनके इन्वेस्टमेंट का रेशो क्या होगा। तो कैसे करोगे? कहानी बस वही है कि ए बी सी एक व्यापार में पैंतालीस हजार रुपए का टोटल इन्वेस्ट करते हैं, ए बी से पांच हजार रुपए ज्यादा बी से, तो बी अगर एक्स रुपए लगा रहा है, ए कितना लगाएगा, पांच हजार रुपए ज्यादा लगा रहा है। एक एग्जांपल ले रहा हूं, एडजस्ट कर लेंगे पैसे वैसे का, ठीक है। ए बी से पांच हजार रुपए ज्यादा, ठीक है, सी ए से चार हजार रुपए ज्यादा, तो सी ए से चार हजार रुपए ज्यादा, ठीक है। चलो सर अच्छा लगा, कट नहीं रहा होगा तो काट लेंगे, है ना, इधर उधर एडजस्ट करना ही पड़ेगा, है ना। पहले कंडीशन समझ लो, कंडीशन के हिसाब से हम काम कर रहे हैं, टेंशन नहीं लेने का है, ठीक है। ए बी से पांच हजार रुपए ज्यादा और सी ए से चार हजार रुपए ज्यादा, ठीक है सर। तो इन तीनों को कितना है, तीनों का हो गया सर तीन एक्स प्लस चौदह हजार बराबर कितना था, फोर्टी फाइव था ना। हाँ, अब वहां एडजस्ट कर लेंगे, अगर नहीं कट रहा है तो काटने की कोशिश करते हैं। तो सर तीन एक्स बराबर ये निकल कर आया हमारे पास इकतीस हजार, जो कि नहीं कट रहा है सर, सिंपल सी बात है। तो इसको तीस बना लेते हैं। कैसे बनाएंगे, या तो यहां पर आप इसको ज्यादा कर दो, यहां पर इसको आप छह हजार कर दो, या इसको इसको भी पांच हजार कर दो। तो ये पांच होते ही ये हो जाएगा अपने पास दस और पांच पंद्रह, ठीक है ना। हाँ, तो मैं ऐसे ही करता हूं, मैंने भी वही सोचा कि इसको भी अपन पांच हजार कर देते हैं बस, और कुछ चेंज मत करना, बस यहाँ पांच हजार कर दो बस। अब जैसे ही यहाँ पांच हजार करोगे तो यहाँ ये कितना हो जाएगा, एक्स प्लस दस हजार हो जाएगा, एग्जामिनर की तरह बनाना पड़ता है क्वेश्चन। यस, अब x plus दस हजार हो गया तो कुल मिलाकर थ्री एक्स प्लस पंद्रह हजार जब माइनस जाएगा तो यहां से कितना हो जाएगा तीस हजार। समझ रहे हो मेरी बात? तीन एक्स प्लस पंद्रह हजार बराबर पैंतालीस हजार, तीन एक्स बराबर तीस हजार, एक्स बराबर दस हजार। अब बस ए बी सी का निकालना है आपको, तो ए कितना निवेश करेगा, दस और पांच पंद्रह के, बी कितना कर रहा है दस के, और सी कितना कर रहा है पच्चीस के, पच्चीस क्या बीस के। रेशो निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, पांच तिया पंद्रह, पांच दूनी दस और पांच चौके बीस, तीन अनुपात दो अनुपात चार। यह आपके रेशो निकल कर आ गए। मैं हमेशा से कहता आया हूं, अब क्या क्वेश्चन ये कठिन रहेगा क्या? नहीं रहेगा अभी। अब कठिन क्यों हो जाएगा, अब तो कुछ है भी नहीं। अब जैसे मैं बोल दूं आगे, यही होता है, आपको इधर मेहनत करवा लेगा तो अब आपसे क्या बोलेगा कि भाई देखो सी का प्रॉफिट सोलह हजार रुपए है तो टोटल प्रॉफिट बता दो। सी का प्रॉफिट अगर सोलह हजार है तो टोटल प्रॉफिट बता दो भाई, बताओ, लगाओ दिमाग। चीजें ऐसी बनेंगी अब धीरे धीरे, अब टाइम भी आने लगेगा, टाइम भी आ जाएगा तो फिर और भी थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटी बनेगी, लेकिन हर टाइप को हम कवर करते हुए चल रहे हैं ना, टेंशन ना लो। <clears throat> तो क्या हम ये कह सकते हैं कि चार बराबर अपना कितना है, सोलह हजार है सर, एक बराबर कितना हो गया, चार हजार हो गया, तो चार और दो छह और तीन नौ, नौ चौके छत्तीस हजार, थर्टी सिक्स थाउजेंड। ठीक है, क्लियर है? हाँ, तो ये आपकी कहानी है और इस तरह से आपके प्रश्न बनते हैं जहां पर टाइम का कोई रोल नहीं है अभी, लेकिन फिर भी आपका जो इन्वेस्टमेंट का रेशो है वही प्रॉफिट के रेशो के बराबर होता है। अगला एग्जाम्पल आपके सामने आ रहा है, देखिए उसको करके बताना क्या आंसर आता है, फिर देखते हैं कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, पता चल जाएगा कि भाई देखिए भाई एक ए बी सी आपके क्या है, तीन आपके पार्टनर हैं बिजनेस में, तीन पार्टनर हैं बिजनेस में ए बी सी, ठीक है सर होंगे। अब बोला जा रहा है कि ए बी का थ्री टाइम्स, ए बी का थ्री टाइम्स, ए बी का तीन गुना एवं सी का दो गुना इन्वेस्ट करता है।
तो ए बी सी के इन्वेस्टमेंट का रेशो बता दो, बस वही काम खत्म, क्योंकि टाइम ही नहीं है तो आपको टेंशन क्या लेनी है। बहुत बढ़िया भाई, Saubhagya sir, I am from Odisha, अभी सर ग्रुप डी का बुक आ गया, thanks sir, thank you भाई, मज़ा आएगा, पढ़ाई करते रहो। अभी तो gd का भी आएगा, ntpc का भी आएगा, तो सब आएगा, है ना, बस पढ़ाई करो, मस्त चीज आएगी। देखिए अब इस पे ध्यान दो पहले आप, क्योंकि कॉन्सेप्ट जो है वो कभी चूकते नहीं है और एक एक चीज को कवर करना मेरा काम है। अब ए बी का तीन गुना है एवं सी का दुगना है। ए जो है ना ये बी का तो दुगना है, बी का तो दुगना है, लेकिन सी का जो है वो तीन गुना है। आई बात समझ में? तो आप ऐसा ए को मानो जो दो और तीन का मल्टीपल हो, इसको छह मान लो, क्या बात है यार। तो यहां तीन मानना पड़ेगा, यहां दो मानना पड़ेगा। क्या बोलते हो, क्या बोलते हो बताओ? सब तुम सब गलत कर रहे हो क्या? सी का दुगना है, अच्छा अच्छा सी का दुगना है ना, हमने गड़बड़ कर दी। तो यहाँ इसको तीन गुना कर देते हैं, यहाँ दो गुना कर देते हैं, और यहाँ तीन लिख देते हैं और यहाँ दो लिख देते हैं, बस ठीक है। चलो ये आ गया। अब कुछ भी करना है कर लो, ये टाइप है सारे के सारे, आप ऐसे कंसिडर कर रहे हो ना, एक एक, एक सिचुएशन चल रही है। पहले तो डायरेक्ट पैसा दे देगा, फिर पैसे को घुमा देगा कि इससे इतना ज्यादा है, फिर उसके बाद टाइम्स में दे देगा कि इतने गुना है। तो ये बस आ गया, बस अब काम हो गया आपका। यानी कि अगर आपसे बोल रहा है कि भाई टोटल प्रॉफिट तेरह हजार दो सौ रुपया है, तो बी का बताओ, बी का हिस्सा क्या होगा? तो क्या कर रहे हैं देखिए, तो यहां पर कहानी बस वही है ना कि टोटल प्रॉफिट की बात कर रहे हो तो छह और दो आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह रेशो बराबर तेरह हजार दो सौ, एक रेशो बराबर ग्यारह एकम ग्यारह, बचे अपने पास दो, ग्यारह दूनी बाईस, बारह सौ। तो बी का हिस्सा कितना हो जाएगा चौबीस सौ। तो बी ने इस तेरह हजार दो सौ में से चौबीस सौ रुपए अर्न कर लिए, है ना। कभी कभार क्या होता है, कभी कभार क्या होता है कि आपसे है ना प्रपोर्शन पूछ लेता है। तो मैं अब आपको देखो डीप नॉलेज देने वाला हूं कि कभी घबराया मत करो लाइफ में, क्योंकि कभी कभार ऐसा भी होगा आपसे सिंपल ये पूछेगा एक ए का लाभांश क्या है बताओ, ए का लाभांश क्या है, डिविडेंड क्या है, या ए का पार्ट क्या है प्रॉफिट में, ए का हिस्सा क्या है। तो आप मुझे लिख के बताओ कि ए का हिस्सा क्या है। हिस्सा पूछा है मैंने, मतलब पार्ट में, फ्रैक्शन में, मैं आपको वैल्यू नहीं पूछ रहा हूं अभी, आप मुझे बस हिस्सा बताओ। तो आप कुछ नहीं करेंगे, सिंपल लॉजिक है सर, छह है, ए को मिला छह है ग्यारह के रेस्पेक्ट, तो इतना हिस्सा है, आना चाहिए आपको, बांटना आना चाहिए ना। हाँ ठीक है, ये आपको बांटना आना चाहिए, मतलब ये काम आएगा अभी आगे, जब आपकी कोई वैल्यूज कटेंगी नहीं ना, तब आपको ये फ्रैक्शंस पता होने चाहिए। अगर मैं बी का पूछूं तो दो बटे ग्यारह, सी का पूछूं तो तीन बटे ग्यारह, टोटल का कौन सा हिस्सा, ऐसे बोलते हैं, ठीक है, टोटल का कौन सा हिस्सा, टोटल का छठवां हिस्सा ए का है, ऐसे बोलते हैं, राइट। फाउंडेशन बैच पच्चीस से स्टार्ट है धीरज, है ना। चलिए आगे चलते हैं, अगला कॉन्सेप्ट मैं आपके सामने दे रहा हूं, तो थोड़ा सा संयम रखिएगा और मजे से चीजों को सीखिएगा, क्योंकि ये सब कुछ आने वाला है पेपर में, ये मैं आपको बता देता हूं। आइए अब अगला कॉन्सेप्ट है कि ए बी सी तीन आपके क्या है, व्यापारी हैं, ए बी सी तीन आपके साझेदार हैं, पार्टनर है। तो अब देखना पैसा ही चल रहा है अभी, तो पैसा कैसे कैसे इन्वेस्ट हो सकता है वो बता रहा हूं। तो बोला जा रहा है ए के कैपिटल का चार गुना बी के कैपिटल के पांच गुने के बराबर है। ए के कैपिटल का चार गुना बी के कैपिटल के पांच गुने के बराबर है, सी के कैपिटल का छह गुना, ठीक है, ठीक है, और ये सब बराबर है मतलब, है ना, और बराबर है सी के कैपिटल के छह गुने के, ठीक है। आप मुझे बताइए ए अनुपात बी अनुपात सी क्या होगा? वही रेशो का खेल है, मैंने पहले भी बताया था। चलिए, अरे नीरज पढ़ाई कर लो भाई, फिर partnership भी रह जाएगा, दिमाग नहीं लगाते हो यार। जिस समय पर जो चीज चल रही होती है उस पर फोकस करने की बजाय पुरानी चीजों पर फोकस करते रहोगे तो लाइफ में आगे कैसे बढ़ोगे मुझे बताओ।
चलिए तो सर क्या करना है, मैंने बताया ना आपको कि देखिएगा चार पांच और छह, चार पांच छह, छह पांच और चार, यानी कि सर ऐसा कुछ लो, साठ ले लो, साठ। तो जैसे ही मैंने एलसीएम साठ ले लिया तो पंद्रह और बारह और दस, तो पंद्रह बारह दस आपका क्या हो गया, आपके इन्वेस्टमेंट का रेशो हो गया। यही प्रॉफिट होता है, यही सब कुछ होता है। ठीक है, चलिए आइए सो शुरुआत करते हैं। अभी तो चीज़ें बढ़िया होने वाली हैं आप लोगों के लिए, इतना मेरी गारंटी है, आपको बहुत मज़ा आएगा इसमें। ठीक है, <clears throat> बस ऐसी रेशो में चलता रहेगा और कुछ नहीं। अब एक चीज आती है टाइम। टाइम को इंट्रोड्यूस कराने जा रहा हूं। टाइम का स्वागत करो तालियों के साथ। बोले यार टाइम क्या चीज है सर? बोले टाइम बहुत बहुत अच्छी चीज है टाइम। देखो जब समय परिवर्तित होता है ना तो चीजों में कैसे परिवर्तन आता है देखिएगा। हम इसको बोलते हैं कंपाउंड partnership. आज मैं आपको पढ़ाऊंगा कंपाउंड partnership. मैंने नॉर्मल partnership आपको पढ़ाई, आपने सीखी, आपको आ गया, हाँ सर। अब पढ़ने वाले हैं कंपाउंड partnership, मिश्र साझेदारी। कंपाउंड partnership में क्या होता है, अगर कोई व्यक्ति विशेष इन्वेस्टमेंट कर रहा था तो उसके according investment is directly proportional to the profit जो वह कमा रहा है। इन्वेस्टमेंट जो निवेश है, जो आप इन्वेस्ट कर रहे हो, जो भी पूंजी आप लगा रहे हो बिजनेस में, वही आपके लाभ के समानुपाती थी। अभी तक की बात यही थी ना। बोले यार बात तो आप सही कह रहे हो, गलत कहां कह रहे हो आप? मैंने कहा मैं तो सही कह रहा हूं, लेकिन आपको एक चीज और बता दूं कि क्या ये केवल बिजनेस जो होता है वो प्रॉफिट पर ही डिपेंड, जो इन्वेस्टमेंट पर ही डिपेंड करता है क्या लाभ हमेशा? हम्म, जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं। मैंने कहा कि ए दो हजार रुपए के साथ उसने बिजनेस शुरू किया, बी जो है ए दो हजार रुपए के साथ बिजनेस शुरू किया, बी तीन हजार रुपए के साथ उसके साथ जुड़ गया। लेकिन उन्होंने जो बिजनेस किया है, इसने वो बिजनेस चार महीने के लिए किया और इसने वो बिजनेस बारह महीने के लिए किया। तो आप मुझे बताओ कि प्रॉफिट का रेशो क्या होगा, एक्चुअल रेशो। तो जैसा कि अभी आप पढ़ रहे हो, जैसा कि अभी आप देख रहे हो, तो आप दो मिनट में कह देते अगर आपको नॉलेज ना होती कि टाइम का भी कोई दिक्कत होता है या टाइम का भी कोई मतलब परेशानी होता है, तो हमारे दिमाग में सिंपल आता कि दो अनुपात तीन में बांट दो, मैंने कहा भाई टाइम का भी तो दिक्कत है, वो कम कम समय के लिए लगा रहा है वो पैसा, वो ज्यादा समय के लिए लगा रहा है, तो कुछ ना कुछ तो फर्क पड़ेगा। तो बोले वो कैसे पता चलता है सर? कुछ नहीं करना, पहले आप इन्वेस्टमेंट का रेशो निकालो और फिर टाइम के रेशो से गुणा कर डालो। आठ अनुपात बारह तिया छत्तीस, आपको आगे काटना है तो आगे भी काट सकते हो, चार दूनी आठ, चार नाम छत्तीस, दो अनुपात नौ, तो इस अनुपात में पैसा बढ़ जाएगा दो अनुपात नौ में। ठीक है, आइए अभी मैं जब आगे चलता रहा, आगे मैंने एक एग्जांपल और ले लिया कि यार ए और बी है सर, सेम पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, सेम पैसा दो हजार और तीन हजार। अब मैंने कह दिया कि इनका जो टाइम का रेशो है, इसने बारह महीने के लिए काम किया और इसने तीन महीने के लिए काम किया, तो प्रॉफिट का रेशो क्या होगा बताओ? चलिए, तो क्या हम ये कह सकते हैं क्या? बोले सर देखो ये चार अनुपात एक आ रहा है और वो दो अनुपात तीन आ रहा है, तो चार दूनी आठ और तीन एकम तीन। अब आपको एक चीज नोटिस करनी है बस यहां पर, मैं बस ये क्यों बता रहा हूं क्योंकि आपका जो फोकस है वो थोड़ा सा बन पाए कि यार ये टाइम भी तो खेला पैदा कर रहा है। अभी मान लो यहां इन्वेस्टमेंट इसका कम था तो चलो कम दिखा दिया मैंने, लेकिन वहां इन्वेस्टमेंट कम था लेकिन प्रॉफिट ज्यादा मिल रहा है ना उससे। तो इसलिए मैं कहता हूं कि भाई साहब जो केवल और केवल जो प्रॉफिट है वो इन्वेस्टमेंट पे डिपेंड नहीं करता, वह इन्वेस्टमेंट इनटू कितने टाइम के लिए पैसा लगाया है उन दोनों के गुणज पर डिपेंड करता है, यही प्रॉफिट होता है। ये बात हमेशा याद रखिएगा। इस पे अब स्टार लगा लो, इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम बराबर प्रॉफिट, ये पैरामीटर बहुत ही ज्यादा बढ़िया होने वाला है और शानदार होने वाला है। आपने पैसा कितने, कितना पैसा लगाया, कितने समय के लिए लगाया, उन दोनों का गुणल, गुणज ही प्रॉफिट के बराबर होगा हमेशा। अब जब टाइम नहीं होगा तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, जब टाइम होगा तो गुणा होके आ जाएगा, काम खत्म बस। अब एग्जाम्पल लेता हूं थोड़ा सा और आपको चीजें समझाने की भरपूर कोशिश करता हूं एग्जाम्पल के तौर पर। ये ए है, ये बी है और ये सी है। इसने चार हजार रुपए लगाए, इसने पांच हजार रुपए लगाए, इसने छह हजार रुपए लगाए। मैंने आपसे कहा कि जो मेरा प्रॉफिट का रेशो है वह आठ अनुपात पांच अनुपात तीन है। तो आप मुझे बताइए टाइम का रेशो क्या होगा?
बताओ टाइम किस बट अनुपात में आएगा? इन तीनों का जो टाइम की अगर मैं पूछने बैठ गया आपसे, ये तो इन्वेस्टमेंट है, ये प्रॉफिट है, तो टाइम का रेशो बताओ मेरे को आप। तो सर <clears throat> क्या खेला है? मैंने कहा खेला बड़ा प्यारा है कि इन्वेस्टमेंट का अगर रेशो निकाल दे रखा है चार, पांच और छह, तो आपको अगर टाइम का रेशो निकालना है तो तरीका वही बताया था ना, इन्वेस्टमेंट गुणा टाइम बराबर होता है प्रॉफिट। अब टाइम का रेशो निकालना है तो टाइम बराबर हो जाएगा प्रॉफिट अपॉन इन्वेस्टमेंट, बस। तो अब तरीका हो गया मजेदार, प्रॉफिट अपॉन इन्वेस्टमेंट आठ बटे चार, पांच बटे पांच और तीन बटे छह, जैसा है वैसा लगाओ। प्रॉफिट ऊपर तो ऊपर प्रॉफिट, नीचे इन्वेस्टमेंट तो नीचे इन्वेस्टमेंट। कट रहा है, yes, one by two, one and one by two, two LCM ले लो, तो आंसर कितना होगा वन, टू और वन। तो आपका जो रेशो आ जाएगा वो कितना निकल कर आ जाएगा, वन टू, अच्छा फोर टू वन आ गया तुम्हारा, ओह my God, यहां पर तो दो आएगा ना, ठीक है, four two one, four two one. तो ये आपका आ गया भाई, इस अनुपात में आपका टाइम रहेगा। अब मैं बोल देता हूं, यदि ए आठ महीने काम करता है तो बी का समय बताओ और सी का समय बताओ, और खींच के लाइक भी करते जाओ। <clears throat> तो सर कितनी प्यारी चीज हो गई ना, मैंने कहा और क्या, तो चीज तो प्यारी है, बस पढ़ने वाला चाहिए। यानी कि सर ये करेगा, देखो चार गुना है ना, सॉरी दो गुना है ना, तो ये चार महीने के लिए और ये अपना भैया अपना दो महीने के लिए, तो ये चार महीने के लिए, ये दो महीने के लिए, तो इनका टाइम भी आप निकाल सकते हो। ठीक है, चलिए आइए। सो चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, एग्जाम्पल। अगला एग्जाम्पल मैं आपके सामने रख रहा हूं, उसका जवाब मुझे आप दीजिएगा, आपके जवाब की प्रतीक्षा कर रहा हूं मैं। ठीक है, चलिए, तो कहानी कुछ इस प्रकार है। आइए, ए व बी दो पार्टनर है, ए व बी क्या है, दो पार्टनर है, समझना बात को, ए व बी दो पार्टनर है और ए बी से चौबीस सौ रुपए ज्यादा इन्वेस्ट करता है, ए बी से चौबीस सौ रुपए ज्यादा इन्वेस्ट करता है। बढ़िया सर, बहुत अच्छी बात है। अब ए दस मंथ के लिए इन्वेस्ट करता है, ए जो है वो दस मंथ के लिए इन्वेस्ट करता है, है ना, और end of the year A अनुपा ए व बी के प्रॉफिट इक्वल है, तो ए और बी का जो इन्वेस्टमेंट है वो बताइए आप। ए ने कितना निवेश किया और बी ने कितना निवेश किया, बताओ भाई। हाँ सुदर्शन, मैंने देख लिया भाई। तो सर कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को? मैंने कहा ऐसे प्रश्नों को मैंने कहा ना कि तरीका वही रहेगा हमेशा कि ए और बी दो पार्टनर हैं, ए बी से ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज ज्यादा करता है। सब्र करो, रुको भाई, आपको ए और बी के इन्वेस्टमेंट का कुछ नहीं पता, लेकिन हाँ आपको ए और बी के टाइम का तो पता है। टाइम का रेशो क्या है, दस मंथ के लिए, और एंड ऑफ द ईयर की बात अगर कभी भी कर ले और बी के बारे में कुछ नहीं बोला तो इसने बारह महीने फिक्स कर लो इसका, यानी कि टाइम का रेशो निकालोगे तो पांच अनुपात छह आ रहा है। और आपको जानकर के अच्छा लगेगा कि प्रॉफिट का रेशो क्या है, कोई बता सकता है आप में से? तो सर प्रॉफिट का रेशो तो एक अनुपात एक ही है, कैसे पता? वो बोल रहा है ना कि प्रॉफिट इक्वल है, तो प्रॉफिट इक्वल है यानी कि रेशो तो एक अनुपात एक होगा। तो प्रॉफिट का रेशो पता है, टाइम का रेशो पता है, तो इन्वेस्टमेंट का रेशो निकाल के बताओ। तो सर एक बटे पांच और एक बटे छह, छह इधर आ जाएगा और पांच इधर चला जाएगा, छह अनुपात पांच। आई बात समझ में? बोले यार गजब हो गया है। अब पैसा क्या क्या हिसाब है? पैसा का ये हिसाब है सर, ये देखो एक ज्यादा लगा रहा है, ए बी से चौबीस सौ ज्यादा लगाता है, तो एक रेशो बराबर ही तो चौबीस सौ है, यानी कि ये हो गया चौदह हजार चार सौ रुपया और ये हो गया बारह हजार रुपया। ये ए का इन्वेस्टमेंट आ गया, ये बी का इन्वेस्टमेंट आ गया। तो कहने का मतलब ये है मेरा, हाँ चलिए ठीक है, मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि आपके सामने अगर प्रॉफिट और इन्वेस्टमेंट या कभी भी आपके सामने टाइम की बात की जाए तो आप किसी भी तरह से तोड़ मरोड़ कर रेशो की टर्म में लेके चलो। जो फाइनल रेशो आ गया इन्वेस्टमेंट का आ गया, क्योंकि वही निकालना भी तो था, लगा दिया, तो तरीका बदल जाता है और चीजें बढ़िया हो जाती हैं आप लोगों के प्रोस्पेक्टिव से मैं सोच रहा हूं बस। ठीक है डियर, एक एक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। चलो सर, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। अब आती है दिक्कत, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। अब आती है प्रॉब्लम। प्रॉब्लम कहां आती है? प्रॉब्लम आती है लैंग्वेज समझने में, भाषा। अब मेरी बात को अब भाषा के तौर पर समझना, मैं जो जो समझाता हूं उसको ध्यान से देखना। पॉइंट नंबर वन, यदि क्वेश्चन में, यदि क्वेश्चन में एंड ऑफ द ईयर लिखा है, वर्ष के अंत लिखा है, लिखा है, तो इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब ट्वेल्व मंथ या एक साल व्यापार, एक साल व्यापार को हुआ है। ठीक है, यानी कि यदि क्वेश्चन में एंड ऑफ द ईयर लिखा है तो इसका मतलब एक साल और ट्वेल्व मंथ मानेंगे आप। ठीक है डियर। दूसरी कंडीशन, यदि क्वेश्चन में तीन महीने बाद, पांच महीने बाद ज्वाइन किया है या व्यापार ज्वाइन किया है तो टाइम कौन सा वाला आता है, मुझे ये बताओ। तो यहां जो टाइम है ये कौन सा वाला टाइम आता है? हमेशा याद रखना कि अगर कोई भी होगा, मतलब मैं एबीसीडी नहीं ले रहा हूं, मैं तो बस कह रहा हूं कि कोई भी आया है, तीन महीने बाद आया है मान लो, और एक साल तक अपना बिजनेस चलाए, तो आप एक साल तक हम एक स्टैंडर्ड मानते हैं, ठीक है। तो यहां आप एक चीज को समझना, मेरी बात को आप गौर फरमाइएगा और उस गौर को फरमाने के बाद ही चीजें समझ में आएंगी आपको कि यार तीन महीने बाद अगर कोई ज्वाइन किया है ना, तो तीन महीने तक नहीं था वो, तो जो बचा हुआ होता है ना टाइम, हमेशा टाइम वो लेना है जिस टाइम के अंदर वह काम कर रहा है, ठीक है। जो टाइम उसने समय बिताया है काम में, तो नौ महीने बचेंगे सर बारह में से, और अगर कोई पांच महीने बाद आया है तो उसके लिए बचेंगे सात महीने। चलो सर, तो दूसरी भाषा, तीसरी चीज, यदि ए व्यापार शुरू होने के, ए ए क्या करता है, बिजनेस शुरू करता है, और बी व्यापार शुरू होने के चार मंथ बाद आता है, वह बी सी सी उसके दो मंथ बाद आता है, सी भी आ रहा है उसके दो मंथ बाद आता है, उसी वक्त ए छोड़ देता है, तो ए बी सी का टाइम बताइए कितना कितना उन्होंने काम किया है। तो आपके दिमाग में क्या है? हाँ हाँ दे दो, बारह बारह दे दो, तुम्हारा मास्टर रूम है। ए व्यापार शुरू करता है और बी व्यापार शुरू होने के चार महीने बाद आता है सर, चार महीने बाद आता है, यानी कि बी आठ महीने का करेगा क्योंकि बी छोड़कर नहीं गया है। सी उसके दो महीने बाद आता है, यानी कि छह महीने बाद आया सी, तो सी छह महीने करेगा और तुरंत ही उसी वक्त ए छोड़ देता है, तो यानी कि ए ने छह महीने काम किया होगा बस, क्योंकि जैसे ही सी एंट्री किया ए चला गया, लेकिन छह महीने काम कर चुका है वो, ठीक है। तो आपका जो ये टाइम होगा ये होगा छह महीने, आठ महीने, छह महीने, और रेशो की बात करोगे तो तीन, चार और तीन, ठीक है भाई साहब।
क्लियर है? कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है? बहुत बढ़िया बात है। <coughs> चलिए अब आगे चलते हैं। तो ये लैंग्वेज प्रॉब्लम आ सकती है और ये आती भी है, तो ये पता रहना चाहिए ना भाई। आओ, टाइम की इन्वेस्टमेंट के साथ प्रॉब्लम, टाइम की इन्वेस्टमेंट के साथ प्रॉब्लम, समझ में आ रहा है कॉन्सेप्ट? आएगा। जैसे एग्जाम्पल, ए दस हजार रुपये लगाकर व्यापार शुरू करता है। ए दस हजार रुपये लगाता है और व्यापार शुरू करता है। बी तीन मंथ बाद पंद्रह हजार रुपये लगाकर ऐड हो जाता है, जुड़ जाता है, ठीक है। उसी वक्त ए दो हजार रुपये और निवेश करता है। ए और बी का प्रॉफिट का रेशो बता दो। अभी ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं कर रहा हूं, पहले आप यहां दिमाग अपना सेट करो, फिर आगे बात करूंगा आपसे। <clears throat> और ये व्यापार वर्ष के अंत में है ना, एंड ऑफ द ईयर तक की बात है, वर्ष के अंत तक की बात है ना, बारह महीने की बात। <clears throat> चंदू कह रहा है सर एग्जाम में आसान क्वेश्चन क्यों नहीं आते कभी भी? वो तो सोचने वाले के नजरिए के ऊपर डिपेंड करता है भाई। जैसे आप हो, आप अगर पढ़ के नहीं जाओगे तो सारा पेपर टफ लगेगा, और अगर आप पढ़ के जाओगे तो सारा पेपर आसान लगेगा। तो वो व्यक्ति विशेष के नजरिए पे डिपेंड करता है, उसमें आपकी और हमारी कोई गलती नहीं।
चलिए तो यहां हम ये कैसे कहेंगे सर कि ए ने भाई पहले दस हजार रुपए लगाए गुरुजी, मैंने कहा हाँ यार सुनने में तो आया था, और बी ने लगाए थे तीन महीने बाद पंद्रह हजार, मैंने कहा बिल्कुल ठीक है। अब क्या हुआ, अब बी तो गया नहीं कहीं, उसने ना पैसा बढ़ाया ना घटाया। बी ने कितने महीने तक, नौ महीने तक, गलत बात नहीं कर रहा हूं मैं, बिल्कुल सही बात कर रहा हूं। लेकिन इसने क्या किया, इसने गड़बड़ कर दी, इसने ये पैसा तो कितने देर तक लगाया, तीन महीने तक, और उसी वक्त अपना पैसा उसने क्या कर दिया, इंक्रीज कर दिया, बारह हजार कर दिया। आई बात समझ में? तो बारह हजार करने का मतलब समझ में आया, तीन महीने बाद किया, यानी कि अब आ, अब आगे नौ महीने के लिए ये रहेगा। तो ये पूरा का पूरा कहानी है। अब आप काट सकते हो क्या? बिल्कुल काट सकते हो, आप तीन से काट सकते हो, तीन तिया नौ, तीन कट गया, तीन तिया नौ, तो देखो छत्तीस और दस छियालीस अनुपात पैंतालीस, ये अनुपात आ गया फोर्टी सिक्स रेशियो फोर्टी फाइव। आई बात समझ में? मजा आ रहा है, चीजें क्लियर हो रही हैं आपको, है ना? क्लियर है? अब थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स करते हैं चीज को, थोड़ा सा और थोड़ा सा कॉम्प्लेक्सिटी लाता हूं, और यही सब आता है पेपर में, अभी टेंशन क्यों ले रहे हो, मैं हूं ना। आओ, ए ए दस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट करता है करता है और पर मंथ एक हजार रुपए इन्वेस्ट करता है। ऐसा करते हुए छह मंथ में उसका जेब खाली हो जाता है। फिर B as a Bill Gates इस मौके का फायदा उठाते हुए बिजनेस में बीस हजार रुपए का इन्वेस्ट करता है तो वर्ष के अंत में ए और बी के प्रॉफिट का रेशो बताओ। ntpc के लिए बुक तैयार हो रही है, बड़ी शानदार हो रही है, उसमें रीजनिंग जीए सब आएगा, ठीक है ना, एक ही बुक में, ठीक है। हम्म, और बढ़िया सेट्स बना रहा हूँ पच्चीस, है ना। आइए, क्या हुआ सर, ए जो है सबसे पहले उसने दस हजार रुपए लगाए, लेकिन ये पहले महीने की बात थी, तब उसके पास कुछ नहीं था। फिर उसने क्या किया, अगले महीने ग्यारह हजार, एक महीने तक चल रहा है ना सारा, फिर बारह हजार, फिर तेरह हजार, फिर चौदह हजार, और इसी तरह से पंद्रह हजार पर जाकर वो रुक गया, क्योंकि हर महीने वो क्या करता रहा, एक एक हजार बढ़ाता रहा। तो आपको बता दूं कि उसने छह महीने तक इतना इतना पैसा लगाता रहा हो, क्योंकि अगर ये पैसा छह महीने तक लगाता तो साठ हजार ही होता, लेकिन देखो एक और तीन और तीन छह, छह और चार दस और पांच पंद्रह हजार और लग गया ना, क्योंकि आपका पैसा बढ़ता जा रहा है और इन्वेस्ट करता गया। पर मंथ एक हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट करता है पर मंथ। दस हजार से शुरू किया, अगले महीने ग्यारह, फिर बारह, फिर तेरह, फिर चौदह और फिर पंद्रह, इस तरह से वह लगाता गया पैसा अपना, ठीक है। कोई रोकने वाला नहीं, कोई टोकने वाला नहीं। हर महीने वो एक एक हजार रुपये और इन्वेस्ट करता गया। पहले महीने दस, दस हजार था, फिर ग्यारह हजार था, इस तरह से। तो अब ये छह महीने तक उसके बाद हो गया खाली। फिर बी आता है, वो बीस हजार रुपये लगाता है। आप मुझे ये बताओ, यहां पर टाइम गुणा हुआ हुआ है क्या? बिल्कुल है। और यहां छह की गुणा होगा, क्यों? क्योंकि बचे हुए छह महीने तो बचे, क्योंकि छह महीने में जब उसकी जेब खाली हो जाती है फिर आता है बी। तो ये छह महीने तक लगाया इसने, एक दो तीन चार पांच छह, अगले छह महीने तक बीस हजार रुपए इसने लगाए। बात आपको समझ में आ गई होगी। अब बस सॉल्व कर लो, ए और बी का निकालना है आपको। तो कुल मिलाकर ये आ रहा है सर एक सौ बीस के, और ये निकल कर आ जाएगा दस बीस तीस चालीस पचास साठ, साठ और साठ और पिचहत्तर, है ना भाई? पंद्रह पांच पचहत्तर, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, पांच अनुपात आठ आ रहा है क्या? फाइव रेशो एट। ये कहानी है। हाँ ssc gd भी आ रही है ना, चिंता ना करो। तो ये कहानी है भाई, क्लियर हो गया। तो ये चीजें हैं, आप और भी कॉम्प्लेक्सिटी बनती चली जाएगी, लेकिन चलिए कुछ लुत्फ उठाते हैं इन प्यारे से प्रश्नों का। आइए एंजॉय करिए। और आज शाम को टेस्ट होगा साढ़े छह बजे, आप सभी को मैं वहां लाइव देखना चाहता हूं, क्योंकि जो मैं पढ़ा रहा हूं उसी का टेस्ट लूंगा। नीचे कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगी, टेलीग्राम पर भी मिल जाएगी, टेंशन नहीं लेने का है आपको, है ना। चलो इसका जवाब मुझे दे दो आप, कैसे करोगे? सचिन है, अनिल है और अंकुर है। इतना इतना पैसा लगाया उन्होंने, छब्बीस हजार चार सौ, सत्ताईस हजार छह सौ, अट्ठाईस हजार आठ सौ। वर्ष के अंत में इतने का लाभ है, लेकिन पहले रेशो निकालो ढंग से। चार से काटोगे, चार छिकी चौबीस, चार छिकी चौबीस और चार छिकी चौबीस, चार नाम छत्तीस, चार सत्ते अट्ठाईस, चार दूनी आठ, ये हो गया। बांटते हैं, पैसा बांटते हैं। यहाँ पर कितने में बट रहा है, जो भी आएगा वो तो सामने ही है। अ, तो सर ये हो रहा है अपने पास two zero seven, two zero seven बराबर सिक्सटी नाइन थाउजेंड है। तेईस से काट सकते हो नौ बार, है ना, कटेगा ना, तेईस नौ तीन सत्ताईस, यस, तेईस से काट सकते हो इसको तीन हजार बार, तीन से काट सकते हो इसको, तीन रेशो बराबर हो गया एक हजार। अब आपसे क्या बोला जा रहा है, आपको निकालना है कुल लाभ में अंकुर का भाग, तो बेहतर निकालना है तो चौबीस का गुणा कर दो, तो चौबीस के गुणा करते ही चौबीस हजार हो गया। ऑप्शन नंबर सी चौबीस हजार। नेक्स्ट करो इनको फटाफट करो, फिर आज होमवर्क ले जाना, शाम को टेस्ट देने जरूर आना, तभी तो मजा आएगा।
<clears throat> देखिए ए बी और सी एक व्यवसाय शुरू कर किया, ए ने एक बटे दो भाग, बी ने एक बटे तीन भाग। तो आपको देखो यहाँ पर मैं पहले ही बता चुका हूं, ये दो और तीन है तो टोटल भाग मान लो छह, तो ये एक बटे दो कितना हो जाएगा, तीन अनुपात, और एक बटे तीन कितना हो जाएगा, दो अनुपात, तो बचेगा कितना, एक ही तो बचेगा। यही इन्वेस्टमेंट का रेशो आ गया। तो उनके लाभ का अनुपात भी यही होगा, तीन दो एक, क्योंकि सेम ही होता है, टाइम का कोई दिक्कत ही नहीं है। जब टाइम का कोई दिक्कत नहीं है तो कोई दिक्कत ही नहीं है भाई, है ना। चलिए चलो वीडियो का लाइक वाइक ही कर दो अब, है ना, इतना कुछ सीख लिया, क्वेश्चन चुटकियों में करने हैं आज अपन को, ये करना ठीक है, होमवर्क में दे रहा हूं, कल आते इनको डिस्कस करेंगे, कल हम वो वो भी पढ़ेंगे, स्लीपिंग पार्टनर और एक्टिव पार्टनर, ठीक है, बड़ा मजा आएगा, ठीक है, बहुत मजा आएगा, है ना। हालांकि वो क्वेश्चंस मैंने डाल रहे हैं अभी, है ना, देख लेना आप इसमें से, और बहुत कुछ सीखने वाले हैं कल भी, है ना। तो ये बात ध्यान रखना कि पछतावे से अच्छा है कि कोशिश करके फेल हो जाना, मेहनत तो की होगी तो कम से कम पॉजिटिविटी तो आएगी, वरना अपने आप से जस्टिफाई नहीं कर पाओगे लाइफ में। जिंदगी में अगर आगे बढ़ना है ना तो अपने आप से ईमानदार रहो, अगर अपने आप से ईमानदार नहीं रहोगे ना तो कोई भी मतलब खुद की वैल्यू खुद नहीं कर पाओगे कभी, समझ रहे हो मेरी बात। तो लाइफ में हमेशा आप बेस्ट की तरफ जाइए और हमेशा आपको बेहतरीन देने की मैं कोशिश करता रहूंगा। साढ़े छह बजे टेस्ट जरूर लगाइए, साढ़े बारह बजे ये होता है, साढ़े छह बजे टेस्ट होगा। जो भी मैंने अभी आपको पढ़ाया है ना वही सब कुछ आएगा टेस्ट में, जो भी पढ़ाया है वही सब आएगा। रात को मॉक टेस्ट होता है, जो मेरे सीबीटी टू के विद्यार्थी हैं, सीबीटी टू के विद्यार्थी हैं या ssc gd के हैं, ये सब रात को जरूर आए भाई, ग्रुप डी के हैं या किसी भी एग्जाम के, यार ये session तो अपने आप में अपने आप में एक ब्रांड है, catch the math. Thirty ninth number session है और मॉक टेस्ट होगा, डेली होगा, अलग से कुछ नहीं पढ़ना है, एट पी एम पर आना है बस। साढ़े छह बजे जो पढ़ाया है उसका टेस्ट होने वाला है partnership का। बस मस्त रहो तुम लोग, पढ़ाई करते रहो, कोई रोक जाए तो फिर कहिएगा, लिंक नीचे कमेंट सेक्शन में डाल दूंगा और वहां टेलीग्राम पर भी डाल दूंगा, ठीक है। मेरा नया कोर्स आ रहा है पच्चीस तारीख से, जिसको आज ज्वाइन करना है ना कर लेना भाई, ट्वेंटी फिफ्थ यानी कि कल से आपका कोर्स जो होगा वो शुरू होगा और आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा ये। ये वही फाउंडेशन बैच है जो आपको शुरू से मैं पढ़ाने वाला हूं, हर एग्जाम को टारगेट करूंगा, सभी गवर्नमेंट एग्जाम्स को, तभी तो पढ़ा रहा हूं। सीईटी का नया पैटर्न सब कुछ इसी में होगा, क्योंकि तैयारी मैं अभी से शुरू करवा रहा हूं, तभी वहां तक तैयार हो पाओगे, वरना फिर अधूरे रह जाओगे। ssc एग्जाम में जाना है, उसके बाद में गेट सब्सक्रिप्शन पर जाकर आपको चौबीस महीने का कोर्स लेना है। अब तो आस्क के डाउट फीचर भी आ गया है, रेज हैंड फीचर भी आ चुका है कि क्लास में आप बात कर सकते हो। साहिल टेन कोड लगाकर आपको सारे फीचर्स और सब कुछ मिल जाएगा। साहिल टेन कोड लगाकर Unacademy पर आप किसी अन्य कैटेगरी में भी सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो भी डिस्काउंट मिलेगा, नो डाउट, ठीक है। तो बस मेरे साथ जुड़िए Unacademy पर, जो भी ऑफर है साहिल टेन लगाकर आपको सारे ऑफर मिलेंगे ssc कैटेगरी में मेरे कोर्स से जुड़ने पर। तो जुड़िए आज ही, सारी सब्जेक्ट मिलने वाली है। कॉम्बैट में पार्टिसिपेट करते हो तो भी साहिल टेन लगा सकते हो। तो बस हाँ लाइक नहीं करते वीडियो को, ठीक है। चलो लाइक वाइक करो, बढ़िया तरीके से मिलते हैं साढ़े बारह। अपना ध्यान रखो, पढ़ाई करते रहो, take care, love you all, have a nice day. Like करिए, सब्सक्राइब करिए, चलिए ठीक है, लव you, bye.